Hello traders, welcome back to the another intraday stock video. आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे तो वीडियो पे आप पूरा बने रहे। और अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, आपको वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है और आपको वहाँ लाइव मार्केट भी अपडेट देखने के लिए मिलता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। तो ट्रेडर्स पहले हम बात कर लेते हैं आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो आज को जो हमारा फर्स्ट स्टॉक था इचर मोटर के तरफ से था, जिसमें हमें ब्रेकआउट देखने को मिला। इसमें हमारा ये हमारे पे यहाँ पे एंट्री पोजीशन पे ये हमारा आया। तो अगर आप यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाए होंगे जो कि हमारा ये था एंट्री पोजीशन और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये डबल थ्री सिक्स फोर के पास। तो इसमें जो है हमारा दोनों टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये स्टॉक जो है हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा और जैकपॉट भी साबित हुआ। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। अगर आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज के लिए हमारा सेकेंड स्टॉक ट्रेड करने दिए थे जो कि एचडीएफसी बैंक की तरफ से, जिसमें हमें एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला। आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें हमारा ये बाइंग पोजीशन लेवल ट्रिगर हुआ और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग 1698 के पास। तो इसमें भी हमारा दोनों टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये भी स्टॉक हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा। अगर ट्रेडर आप इसमें भी ट्रेड किए होंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। ये भी स्टॉक हमारा जैकपॉट साबित हुआ। अगर आप ट्रेड किए होंगे तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज के लिए हमारा सेकेंड स्टॉक ट्रेड करने दिए थे जो कि हिंडाल्को की तरफ से था, जिसमें हमें एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला, जो कि ये स्टॉक आप देख सकते हैं कंटिन्यू इसमें ग्रीन कैंडल बनता हुआ जा रहा था, जिसमें हमारा बाइंग पोजीशन ये लेवल था और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये 450 के पास। तो इसमें भी जो है हमारा दोनों टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये भी स्टॉक जो है हमारा जैकपॉट साबित हुआ। अगर ट्रेडर आप इसमें भी ट्रेड किए होंगे तो पक्का आप इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। अगर आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं ये स्टॉक आपका कैसा रहा। तो आज के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक था जेल के तरफ से, जिसमें ट्रेडर हमें ये कैंडल के पास हमें ब्रेकआउट देखने को मिला। तो इसमें भी हमारा बाइंग पोजीशन लेवल ट्रिगर हुआ और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया लगभग ये स्टॉक हाई बनाया लगभग ये 241 के पास। तो इसमें जी वो हमारा दोनों टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये भी स्टॉक जो है हमारा अच्छा खासा प्रॉफिटेबल रहा और ये भी स्टॉक हमारा जैकपॉट साबित हुआ। तो ट्रेडर्स आज हमारा चार में से चारों स्टॉक जो है हमारा सक्सेसफुली सारा टारगेट अचीव हुआ और जैकपॉट साबित हुआ। तो ट्रेडर्स ऐसा ही प्रॉफिटेबल इंटरडे स्टॉक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा ले।
तो ट्रेडर्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं हमारा पेड इक्विटी ग्रुप में, जिसमें हमें पेड इक्विटी ग्रुप में दो स्टॉक दिए थे जो कि दोनों ही सक्सेसफुली सारा टारगेट अचीव देखने को मिला। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमें फर्स्ट स्टॉक था राजेश एक्सपोर्ट की तरफ से, जिसमें हमारा ये तीन टारगेट था, जबकि स्टॉक ने हाई बनाया फाइव टू नाइन के। इसमें भी हमारा ये स्टॉक जैकपॉट साबित हुआ और सेकेंड स्टॉक भी के ई सी की तरफ था, ये भी हमारा स्टॉक हुआ जैकपॉट साबित हुआ। तो ट्रेडर्स, अगर, अगर आप हमारे पेड इक्विटी ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको सिर्फ यहाँ one double nine per month लग रहा है। आपको यहाँ ज़्यादा एक्यूरेसी कॉल देखने को मिलेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप अभी जाके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स, अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो कल के लिए जो हमारा फर्स्ट स्टॉक हो जाएगा एक्सिस बैंक की तरफ हो जाएगा। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें जो एक 5 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें जो ये जो ट्रेंड लाइन जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मल्टीपल टाइम या रेजिस्टेंस की तरह ये फॉलो कर चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकेंड टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये थर्ड टाइम रिटेस्ट किया और ये फोर्थ टाइम रिटेस्ट किया है। अगर ट्रेडर कल चांस है अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट कर देता है तब आपको इसमें बाइंग पोजीशन देखने के लिए मिल सकता है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट करेगा तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 965 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 968 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 972 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 961 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये ब्रेकआउट करता है तब आपको बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट नहीं करता, आप देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन को अगर रिटेस्ट करता है तो ये नीचे की साइड भी आता है। अगर ट्रेडर ये ट्रेंड लाइन को ऊपर अगर क्लोज होगा तब आपको बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर यहीं से रिटेस्ट करके अगर नीचे की साइड देखने के लिए मिलेगा तो आपको यहाँ तक ये लेवल देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर ये नीचे जाएगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 960 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 957 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे नाइन डबल फाइव का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 963 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ये नीचे जाएगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए जो हमारा ये फर्स्ट इंटरडे स्टॉक हो जाएगा तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा मारिको की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो ट्रेडर्स ये इसमें एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस लेवल आपको यहाँ पे देख सकते हैं। ये रेजिस्टेंस को ये मल्टीपल टाइम यहाँ रिटेस्ट कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया है, फिर ये सेकेंड टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये थर्ड टाइम रिटेस्ट किया है। अगर ट्रेडर कल के सेशन में चांस है अगर ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करता है तब तो आपको एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है। अगर ट्रेडर कल चांस है अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करेगा तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 542 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 545 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 548 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 539 का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये जाएगा तब आपको इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट नहीं करता, अगर यहाँ से फिर से रिटेस्ट करके ये नीचे की साइड आएगा तब आपको उस केस में शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 539 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 536 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 533 का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 542 का।
तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा पीरामल इंटरप्राइज की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। आप इसमें ये जो टेन लाइन जो देख रहे हैं यहाँ पे ये मल्टीपल टाइम या रेजिस्टेंस की तरह ये फॉलो कर चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये सेकेंड टाइम रिटेस्ट किया है। अगर ट्रेडर कल चांस है अगर ये ब्रेकआउट कर देता है ये टेन लाइन को, तब आपको एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है। अगर ट्रेडर कल ये ब्रेकआउट करेगा तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा वन डबल जीरो एट से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे वन जीरो वन टू का और सेकेंड टारगेट रखेंगे वन जीरो वन सिक्स का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे वन डबल जीरो फोर का। अगर ट्रेडर ये लेवल के ऊपर ये जाएगा तब आपको इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर कल ये ब्रेकआउट नहीं करता तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो आपको इस सपोर्ट की तरह भी देखने के लिए मिलता है। तो ट्रेडर्स अगर कल के सेशन में ये सपोर्ट से नीचे ब्रेकडाउन कर देता है तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा वन डबल ट्रिपल जीरो से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे डबल डबल नाइन सिक्स का, सेकेंड टारगेट रखेंगे डबल नाइन टू का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे वन डबल जीरो फोर का। अगर ट्रेडर ये लेवल के नीचे जाएगा तब कल आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए जो हमारा ये थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो कल के लिए हमारा फोर्थ इंटरडे स्टॉक हो जाएगा औरोबिंदो फार्मा की तरफ से। इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो ट्रेडर्स इसमें जो एक हॉरिजॉन्टल टाइप का रेजिस्टेंस देखने के लिए मिल रहा है, जिसमें ये रेजिस्टेंस को ये बार बार ये रेजिस्टेंस की तरह ये फेस कर चुका। आप यहाँ पे देख सकते हैं कैंडल जो फर्स्ट बार रिटेस्ट किया है, फिर यहाँ पे मल्टीपल टाइम या बार बार कॉन्सोलिडेशन कर रहा है, फिर यहाँ पे रिटेस्ट किया है। अगर कल ट्रेडर्स कल ये रेजिस्टेंस को ये ब्रेकआउट कर देता है तब आपको एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है। अगर ट्रेडर कल ये ब्रेकआउट करेगा तब आपको इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 791 से ऊपर। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 794 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे 798 का और इसमें स्टॉप लॉस जो रखेंगे 787 का। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट कल कर देता है तब आपको कल इसमें बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर कल ये ब्रेकआउट नहीं करता, यही रेजिस्टेंस को अगर रिटेस्ट करके फिर से ये नीचे की साइड आएगा, अगर यहाँ से ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करेगा तब आपको यहाँ तक ये लेवल देखने के लिए मिल सकता है। तब आपको कल इस लेवल के ऊपर शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है अगर ये मार्केट इसमें नेगेटिव जाएगा तब, जिसमें लेवल हो जाएगा 784 से नीचे। हमारा फर्स्ट टारगेट रखेंगे 781 का, सेकेंड टारगेट रखेंगे ट्रिपल सेवन का और इसमें स्टॉप लॉस रखेंगे 787 का। अगर ट्रेडर कल ये लेवल के ये नीचे जाएगा तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल के लिए जो हमारा ये फोर्थ इंटरडे स्टॉक हो जाएगा तो कल आप इसे जरूर टैग करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहां भी जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।